आज नौ महने बाद क्या परिस्तिती है सरकार अपनी पीट थपतपा रही है कि रिकवरी रेट अच्छा है, मॉर्टलिटी रेट में कमी आई है इसके लिए मैं सरकार का अभिनन्दन करता हूँ लेकिन इन आकड़ों की पीछे चुपकर हम इस सक्चाई से मूह नहीं मोड सकते कि आज तक करोना की बीमारी की वज़े से 90,000 देशवासियों ने अपनी जाने गवाई है 90,000 डेट्स और इसमें इंडारेक्ट डेट्स जैसे लॉकडाउन की वज़े से सड़क पर चलते हुए माईगरन लेबर्स की मौते कारोबार चौपट होनी की वज़े से परिवारों ने की हुई सामुदाई खुदखुशिया ऐसी मौते शामिल नहीं है और इसलिए आज ये देश की जनता सरकार से जवाब मांग रही है कि जब करोना अपने देश में हाथ पैर फैला रहा था तब आप अमरीकी राष्टा अद्यक्षके स्वागत में मजगूल थे जब देश की सेहत सबाने के प्रयास जरूरी थे तब आप राज्यों की सरकारे गिरानों के प्रयास में लगे हुए थे और इसका खामिया जा आज देश के हर आदमी को भुगतना पड़ रहा है अगर दूर दुरुष्टी दिखाते हुए आपने उसी वक्त हर इंटरनेशनल ट्रैवलर का आर्टी पीसियार टेस्ट कराया होता तो आज ये नौबत नहीं आती और फिर आपने सर्प्राइज इविंट की तरह लॉकडाउन देश पर थौप दिया लॉकडाउन लगाते वक्त ये नहीं सोचा कि इसे फेजड आउट मैनर में भी लॉकडाउन किया जा सकता है ये नहीं सोचा कि मार्श के महीने में करोना का स्प्रेड सिर्फ शहरी इलाकों में था ग्रामीन इलाकों में नहीं और नहीं आपने लोगों को तैयारी करने का आउसर दिया थौप दिया देश्वयापी लॉकडाउन परिणाम सुरूप किसानों के हाथ से फसल चली गई कईयों की रोजी रोटी चली गई माइगरंट लेबर्स को सैक्रों किलोमेटर पैदल चलना पड़ा लोगों ने बच्चों को बिस्कुट खिलाकर पानी पिलाकर सुला दिया लेकिन आप पर विश्वास रखकर उनने उफ तक नहीं की फिर आपने कहा तालिया बजाओ हमने तालिया बजाई थालिया पीटी घंटा नात किया शंक द्वनी के दिये भी जलाए हमने सब किया आप पर विश्वास रखकर किया और विश्वास ये था कि सरकार पूरी जिम्मेदारी से करोना की रोख थाम करेगी आज भी ऑक्सिजन बैड, वेंटिलेटर, आईस्यू बैड की उपलब्दी के आकड़े जोर शोर से बताये जाते है अध्यक्षमोदया लेकिन वास्तविक्ता क्या है आज देश के आम आदमी को हॉस्पिटल में बैड पाने के लिए ऑक्सिजन बैड, वेंटिलेटर उपलब्द कराने के लिए दर-दर की ठोकरे खानी पड़ती है कई अबागी देशवासी ऐसे है कि जिने रस्ते पर दम तोड़ना पड़ा है क्या देश ने आप पर विश्वास जताया था उसका यही फल आपने देश को दिया है आज नौ महने बाद भी सर्वशक्तिशाली सरकार देशवासियों की दिलों से इस दैशक को उखाड ठेक नहीं पाई जिकी उनके दिल में इनसीकरिटी है अपनी जान को लेकर अपनी सेहत को लेकर अपने काम को लेकर अपने भविश्य को लेकर तो क्या यह हमारी विफलता नहीं है आज करोना की मृत्यू संख्या में देश विश्व में दूसरे पाईदान पर है अद्यक्ष मोदया और फास्टेस ग्रोइंग केस लोड में हमने अमरीका और ब्राजी को पीछे छोड़के पहला पाईदान प्राप्त कर लिया क्या यह भूशना है हमारे लिए मैं सदन के माद्यम से अद्यक्ष मोदया स्वास्ते मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि क्या देश कम्यूनिटी ट्रांस्मिशन की फेज में है या नहीं अगर इस सवाल का जवाब हाँ है तो सरकार की सब पॉलिसीज फेल हो चुकी है इसका ये सबूत है और अगर इस सवाल का जवाब ना है तो फिर प्रति दिन एक लाग के करीब केसिस कैसे पाए जाते है अद्यक्ष मोदया हमें ये सोचना चाहिए कि क्या हमें पॉलिसीज में बदलाव की आवश्यक्ता है अब तक हम इंडिविजल केस अइडेंटिफिकेशन कॉन्टाइक ट्रेसिंग और क्वारंटाइन के बजाए अब हम जियोग्राफिकल स्प्रेट ट्रैकिंग और उस एरिया में पर्याप आरोग्य सुविदा डिप्लॉई करने के बारे में क्या हमें सोचना चाहिए आज करोना से जो युवा उभरे है वो प्लाजमा डोनेट करने के लिए रेडी है लेकिन मैं स्वास्त मंत्री जी से अनुरोद करूँगा कि ICMR का अब तक प्लाजमा डोनेशन के लिए प्लाजमा ठेरपी के लिए क्लियर डारेक्टिव्स नहीं है वही बात सलाइवरी टेस्टिंग की है और वही बात औश्चदों के दरों की है आज फैबी फ्लू ले लिजिए आज रेमडी सीविर ले लिजिए आम आदमी के जेव के पहुंच से ये दमाईया आज भी बाहर है इस पे विचार होना चाहिए दुर्भाग्य की बात तो ये है अद्यक्षमोदया आज तक एक भी कोविड का केस पाया नहीं गया इसलिए मैं अभी नंदन करूँगा लेकिन उसी के साथ जब हम जियोग्राफिकल डिस्टिविशर की बात करते है तो कोविड से सबसे बाधित राज मेरा राज्य है महाराष्ट्र आज महाराष्ट्र में 22 प्रतिशत केसे से और 37 परसेंट डेट्स है अद्यक्षमोदया मैंने अभी शुरू किया है अभी मैं करेक्टिव मेजर्स पर आ रहा है अद्यक्षमोदया दो मिनिट दीजिए सिर्फ और जैसा सांसद अरविंग जी सावन ने कहा उस प्रकार से महाराष्ट्र सरकार पूरी तरीके से कोशिश करी है आदरी शरत पवाज जी के मारगदर्शन में करी है हमारे स्वास्तमंत्री राजे जी टो पे आए दिन फील्ड पर है लेकिन वह के अनुमान के अनुसा नवंबर डिसंबर में हालात और बिगड सकते अद्यक्ष मोदया और ऐसे में भारत सरकार ने एक सितंबर से महाराष्ट्र सरकार की वेंटिलेटर्स, पीपी किट्स, टेस्टिंग किट्स, N95 मास्क ये मदद पूरी तरह से रोक दिये क्या महाराष्ट के रहिवासी देशवासी नहीं है क्या महाराष्ट के रहिवासी के प्रती केंदर सरकार का कोई उत्तरदाई तो नहीं है मैं इस सदन की माध्यम से मांग करता हूँ कि अविलम महाराष्ट सरकार को टेस्टिंग केट्स और अधर कंजूमेबल्स की मदद मुहया की जाए और उसी के साथ अनिंटरप्टेड ऑक्सिजन सप्लाई के लिए महाराश्टर में ऑक्सिजन मैनिफेक्ट्रिंग मेगा यूनिट के निर्मान के बारे में सूचा जाए अध्यक्ष मोदया जब हम कोविड की लड़ाई में रिसोर्स की बात करते उतना ही एहम है स्किल्ड मैन पावर जैसे कि आरो के मंतरी जी ने बताया कोरोना का वैक्सीन आने में कुछ समय लगेगा तो इसके लिए हमें सिर्फ दो मुत्ते इसके लिए हमें स्किल्ड मैन पावर की जरूरत पढ़ने वाली है और इसलिए जो नैशनल हेल्ट मिशन के रेट्स है उन रेट्स में आसानी से स्किल्ड मैन पावर उपलब नहीं हो सकती इसलिए National Health Mission के rates को revise किया जाए ताकि और ज़्यादा skilled manpower इस कोरोना की लड़ाई में infuse की जा सके